जय हिंद बच्चों, Nayan classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जल्दी से आ जाइए सारे बच्चे, वेलकम है आप सभी का। और आ, हर रोज की भांति आज भी मैं लेट आया हूँ और क्या बोलूँ आप लोगों को, यही बात मैं फिर से बोलूँगा कि मेरा इंतज़ार कर रहे थे तो सिर्फ वेट नहीं करते रहना, मेरा इंतज़ार में एक दो को वीडियो देख लेना, फ़ायदा भी हो जाएगा, इंतज़ार का पता भी नहीं चलेगा, है ना। और ये जो लेट हो जाता है इस पर मैं एक डायलॉग मार देता हूँ, मैं देर करता नहीं देर हो जाती है। आज ये सारे बच्चे वेलकम है। आज काफ़ी मज़ा आने वाला है बाबू। light का आज हम लोग न्यूमेरिकल देखने वाले हैं। light चैप्टर से जितना भी न्यूमेरिकल आता है आज हम लोग वो देखने वाले हैं, ठीक है। जल्दी से सारे बच्चे का स्वागत है। बिहार के बच्चे बोल रहे हैं कि सर आज फॉर्म बोले थे आप कि आ जाएगा, बाबू उसी कारण तो हमेशा बोलते हैं कि हमको आज बताया गया था कि आज रात रात तक आ जाएगा, इन केस नहीं आ पाया तो कल तो पक्का है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। वही बात मैं आप लोगों को बताया था। और यदि कल नहीं आया फॉर्म तो बाबू सचमुच में फिर जो फोन करके इधर उधर करके पता करते वो सब करना ही बंद कर देंगे हम, ठीक है। लेकिन मुझे विश्वास है, मुझे विश्वास है कि कल जरूर फॉर्म आ जाएगा, मुझे ये विश्वास है, क्योंकि मेरा जो सोर्स है वो गड़बड़ नहीं है बाबू, ठीक है, वो एकदम सही है, एक्यूरेट है। जल्दी से सारे बच्चे का स्वागत है। देखो बाबू एक चीज और बता दें, ऐप वाले बच्चे कुछ कुछ सोच रहे हैं कि सर यूट्यूब पर आप लगभग जो भी light का जितना लेक्चर चल रहा है लगभग आप यूट्यूब पर करा रहे हैं, तो सर हम ऐप में पैसा दे के जुड़े हैं और यूट्यूब पर आप हमेशा पढ़ा दीजिएगा तो फिर मेरा फायदा। तो सुनो, पहला फायदा, आप मेरे ऐप से कैसे जुड़े ये आप जवाब दीजिए। आप मुझे यूट्यूब पर ही देखे होगे, वहाँ मेरा पढ़ाई आपको पसंद आया तो ही आप ऐप से जुड़े हो। यूट्यूब पर हम थोड़ा बहुत भी नहीं पढ़ाएंगे बाबू तो कैसे कोई नया बच्चा जुड़ पाएगा, कैसे कोई नया बच्चा को अच्छा पढ़ाई मिल पाएगा। तो ये तो पहला बात है। दूसरी बात है, कि YouTube से बहुत ज़्यादा फायदा ऐप में आपको अवेलेबल है। YouTube पर बार बार प्रचार आता है, ऐप में प्रचार नहीं आता है, एक फायदा। दूसरा फायदा, YouTube पर लेक्चर नंबर पाँच अभी चल रहा है, चौथा खोजने में आपको पंद्रह मिनट लग जाएगा, लेक्चर नंबर चार खोजने में, तीन खोजने में हालत खराब हो जाएगा, लेकिन ऐप में सब सीरियल वाइज मिल जाएगा। ये भी फायदा है बाबू। और फायदा, ऐप पर पूरा सिलेबस आपको मिल जाएगा लाइन बाय लाइन। यूट्यूब पर बहुत परेशानी होगा, कोई इस साल का वीडियो मिलेगा तो कोई दो साल पहले वाला मिलेगा, बहुत मुश्किल होता है बाबू। सबसे मेन फायदा, यूट्यूब पर आप डायरेक्टली तौर पर गुरु दक्षिणा नहीं दे पाते हो, ऐप में आप मुझे गुरु दक्षिणा दिए हुए हो, आप ऑथराइज रूप से मेरा स्टूडेंट हो, तो बहुत सारा फायदा है बाबू। ऐप में हम आपको पीडीएफ देते हैं, ऐप में आपको हम क्विज कराएंगे, ऐप में बहुत फायदा है बाबू। उसके बाद फी के रूप में ऐसा नहीं कि एक आध लाख रुपया लेते हैं कि सर एक को वीडियो आप यूट्यूब पे मत दो। कुछ बच्चा तो ऐसे करता है ना, कुछ बच्चा तो रिक्वेस्ट से बोलता है, अब कुछ बच्चा बोलता है सर पैसा दे के ऐप में जुड़े हैं, आप यूट्यूब पर काहे पढ़ा रहे हैं, यही लैंग्वेज में। तो बाबू ऐसा नहीं होता है ना। हाँ ये चीज है, अगर सारा सिलेबस हम पूरा जितना यूट्यूब पर पढ़ाएंगे उतना ही अगर ऐप में रहेगा तब ये गलत बोल सकते हो, लेकिन वैसा नहीं रहेगा। यूट्यूब से चार गुना फायदा आपको मेरा ऐप में मिलेगा, चार गुना फायदा। चलिए टॉपिक पे आते हैं। light का आज न्यूमेरिकल वाला टॉपिक पे आज हम लोग लाइव हैं, ठीक है। चलो सबसे पहला एक तो है वो आई चैप्टर से बहुत दूध भात वाला है, तो पहले वही देख लेते हैं बाबू, है ना, पहले वही देख लेते हैं। एक लेंस है बाबू, कन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस, ठीक है। एक लेंस है, उत्तल लेंस है बाबू, जिसका फोकल लेंथ, फोकल लेंथ मतलब समझ गया, फोकस दूरी, फोकस दूरी। हिंदी इंग्लिश मिक्स लिखते हैं ताकि कोई भी बच्चे को प्रॉब्लम ना हो। कन्वेक्स लेंस है बाबू, जिसका फोकल लेंथ, फोकस दूरी चार मीटर है, तो इस लेंस की क्षमता हिंदी में बोलेगा, इंग्लिश में पावर होगी, इंग्लिश में पावर पूछेगा, पावर बताओ बाबू, लेंस का पावर क्या होगा ये बताओ। पहला सवाल है बाबू, ठीक है बाबू, ये पहला क्वेश्चन है। एक बच्चा बोल रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कब कराइएगा? बाबू ये जितना बता रहे सब इंपॉर्टेंट ही है। light फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर light आई इलेक्ट्रिसिटी सबसे इंपॉर्टेंट। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर तो चालू किए हुए हैं। Plus two dioptre, plus four dioptre, minus zero point two five dioptre, plus zero point two five dioptre. जल्दी से बताइए बाबू इसका आंसर क्या होगा। एक कन्वेक्स लेंस है जिसका फोकल लेंथ दिया हुआ है चार मीटर, तो इसका पावर बताइए कितना होगा। ठीक है, एक क्वेश्चन आएगा, बहुत बार आया है, power of a focal, power of a lens, lens की क्षमता का एसआई मात्रक बताइए। लेंस का जो पावर होता है उसका एसआई यूनिट बताइए। तो उसका एसआई यूनिट होता है डायोप्टर। मेरा जो चश्मा का पावर कितना है, तो हम लोग बोल देते थे minus one, minus two, zero point two five, तो ये गलत बात है, उसमें डायोप्टर बोलना चाहिए। तो देखो बाबू, यहाँ पर बहुत सारा बच्चा इसका आंसर दे रहा है, लेकिन हम अभी नहीं बताएंगे इसका आंसर क्या है। हम एक क्वेश्चन और देंगे, उसके बाद इसका आंसर देंगे। सेम क्वेश्चन बाबू इस बार क्या कर दिए हैं, इस बार क्या कर दिए, सेम क्वेश्चन, कनकेव लेंस है बाबू, अवतल लेंस, और सेम है, इसका फोकल लेंथ चार मीटर ही है। क्वेश्चन नंबर टू, दो क्वेश्चन पूछे हैं बाबू, दो क्वेश्चन आप लोगों से पूछे हैं। पहला क्वेश्चन ये है, कन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ है चार मीटर, पावर बताना है। दूसरा क्वेश्चन, कनकेव लेंस है, फोकल लेंथ चार मीटर इसका भी है, पावर बताना है। ठीक है, तो देखते हैं कितना बच्चा इसका आंसर दे पाता है, और जो नहीं दे पाता है अच्छी बात है, हम तो सिखाएंगे ही, टेंशन तो लेना है नहीं। बस एक बार कनकेव लेंस है, एक बार कन्वेक्स लेंस है। शुरू में कन्वेक्स लेंस है, उत्तल लेंस है। तो पहला का आंसर क्या होगा, दूसरा का आंसर क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहले इसका फार्मूला सिखा देते हैं।
चलो फॉर्मूला पहले सिखाते बाबू। देखो पावर का फॉर्मूला है P बराबर वन बाई एफ, P बराबर वन बाई, पावर जो होता है वन बाई फोकल लेंथ कर दो, मतलब ये दोनों का कैसा रिलेशन है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। पावर और फोकल लेंथ का कैसा रिश्ता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। पिछले साल jharkhand Polytechnic में पूछ दिया था कि पावर और फोकल लेंथ का रिश्ता कैसा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इनवर्सली मतलब उल्टा, पावर बढ़ाओगे फोकस घटेगा, फोकस बढ़ाओगे पावर घटेगा, ठीक है। तो P बराबर वन बाई एफ, ठीक है बाबू। अच्छा इससे F भी निकाल सकते हो, F बराबर वन बाई पी भी, F बराबर वन बाई पी भी, दोनों फॉर्मूला है। P बराबर वन बाई एफ, F बराबर वन बाई पी, दोनों में कोई टेंशन नहीं, दोनों एक ही फॉर्मूला है। अब यहां देखो बाबू, पावर निकालना था, पावर बराबर one by F focal length, तो फोकल लेंथ चार मीटर बोला ना, पहला क्वेश्चन बना रहे, कन्वेक्स लेंस है, अब फोकल लेंथ है चार मीटर, तो यहां चार बैठा दिए, अरे फोकस की जगह चार बैठा दिए, तो चार से एक को भागा दो, जीरो पॉइंट टू फाइव डायोप्टर। अब लफड़ा देखो क्या है, लफड़ा कहाँ है वो समझो, लफड़ा कहाँ है ये समझो। कन्वेक्स लेंस भी zero point five, zero point two five आएगा बाबू। अरे चार से एक काटे जीरो पॉइंट टू फाइव, पच्चीस चौके सौ नहीं होता है। दूसरा यहां देखना, कनकेव लेंस है तो इसका भी फोकल लेंथ तो चार मीटर बोला, तो P बराबर यहां भी वन बाई एफ, एफ का वैल्यू यहां भी चार, तो यहां भी बनाएंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव डायोप्टर ही आएगा। अब लफड़ा ये है कि कौन प्लस में कौन माइनस में, दोनों तो सेम आता है, तो कौन प्लस में कौन माइनस में, तो हम लोग रट्टा मार लिए थे, रट्टा मार लिए थे कि कन्वेक्स कन्वेक्स पॉजिटिव होता है, कन्वेक्स का पावर हमेशा प्लस में होता है, तो कन्वेक्स का पावर फोकल लेंथ भी प्लस में होता है, तो पावर भी कितना आ गया प्लस में। उत्तल प्लस में होता है और अवतल माइनस में होता है, हम लोग रट्टा मार लिए थे, तो ये कंफ्यूजन भूल भी सकते हो आप, कौन माइनस में होता है कौन प्लस में होता है, या भूल भी सकते हो ना, ऐसे तो रट्टा मार लो, रट्टा मारना है तो।
कनकेव लेंस है ना, कनकेव लेंस का फोकल लेंथ क्या चीज में है? नेगेटिव, माइनस में, तो पावर भी क्या चीज में आएगा? नेगेटिव आएगा, माइनस में ही आएगा। और यहां लिख लो कन्वेक्स लेंस, हिंदी में उत्तल लेंस, इसका फोकल लेंथ नेगेटिव नहीं सॉरी पॉजिटिव ना, कन्वेक्स है पॉजिटिव, और पावर भी पॉजिटिव। जिसका भी पावर पॉजिटिव है ना, समझ जाना उसका कन्वेक्स लेंस है, और जिसका पावर नेगेटिव में रहेगा वो समझ जाना कनकेव लेंस है। मेरा पावर माइनस तीन डायोप्टर हो गया है बाबू, बहुत ज्यादा मेरा पावर बढ़ गया, माइनस थ्री डायोप्टर। जल्दी बताओ मेरा कौन सा लेंस लगा हुआ है, कनकेव लेंस है कि कन्वेक्स लेंस है? जल्दी से बताओ तो। एक बच्चा बोल रहा सर सौ क्वेश्चन सही हो आशीर्वाद दीजिए। बाबू मेरा सौ से नीचे बच्चा लाता भी नहीं है, जो हमको अच्छे से फॉलो कर लेता सौ नंबर उसका आता ही आता है, डेढ़ सौ में सौ नंबर आता ही आता है, कोई इसमें डाउट नहीं। जल्दी से बताओ बाबू, मेरा पावर है माइनस तीन डायोप्टर, कौन सा लेंस है मेरा, कनकेव लेंस है कि कन्वेक्स लेंस है? जल्दी से बताओ। सिंपल सा है भाई, मेरा पावर माइनस में यानी कनकेव लेंस, ठीक है। तो फिलहाल तो ये रट्टा हो गया, गहराई इसका क्या है, क्यों कनकेव माइनस में होता है फोकस, क्यों कन्वेक्स का फोकल लेंथ प्लस में होता है, इसका भी रीजन आज इस वीडियो में आपको मैं दूंगा, इसका भी रीजन हम आज वीडियो में दूंगा। तो मेरा जो लेंस है बाबू वो कनकेव लेंस है, ध्यान देना, मेरा जो लेंस है वो कनकेव लेंस है, अवतल लेंस है। इसे याद हो जाएगा। क्या याद होगा कि राज सर बोले थे कि उनका जो पावर है माइनस तीन डायोप्टर है और कनकेव लेंस है, तो इससे थोड़ा सा एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो फंसोगे नहीं। ऐसे मैं अभी बहुत अच्छा ट्रिक बता रहा हूं, उससे आपका क्लियर हो जाएगा। देखो बाबू ट्रिक मेरा क्या है, ये देखना समझना। साइन कन्वेंशन आपको पढ़ाया गया होगा टेंथ वगैरह में, लेकिन अच्छा से समझे नहीं होगे, आज समझ जाओगे। इधर x का वैल्यू क्या होता है बाबू, इस साइड में, इस साइड में x का वैल्यू, तो इस साइड में x का वैल्यू हमेशा प्लस में होता है, होता है ना बाबू, x का वैल्यू वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इधर x का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होता है। इधर y का वैल्यू, सॉरी x का वैल्यू, इधर x डैश होता है ना, इधर x का वैल्यू नेगेटिव होता है।
Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. अच्छा, ऊपर वाई का वैल्यू प्लस में होता है, एट नाइन में ही हम लोग ये सब चीज पढ़े थे, देखो ना यही सब अप्लाई होगा यहाँ पर। अच्छा, नीचे वाई का वैल्यू माइनस में होगा, minus one, minus two, minus three, minus four. एकदम मस्ती से आज समझना बाबू, एकदम मस्ती से समझना, ठीक है बाबू। देखो एक मिरर बना दिए, concave mirror. Mirror concave mirror जो समझ लो लेंस में भी वही चीज होगा, अरे फिगर उगर नहीं, फोकस पावर में होगा कि नहीं होगा वो सब सब पता चल जाएगा। फोकस नेगेटिव होगा कि पॉजिटिव होगा वो सब हम लोग को क्लियर हो जाएगा, ठीक है बाबू। तो यहाँ समझना, सबसे पहला हम बना रहे हैं, सबसे पहला हम बना रहे हैं concave mirror. ऐसे के ही बनाते थे, नाक सांप बनाते थे, नाक सांप तो बना दिए, देखो नाक सांप। तो जल्दी से बताओ बाबू, ये जो concave mirror हम बनाए हैं, जो concave mirror बनाए हैं, ये किधर से गोल बना हुआ है, इसका सेंटर और फोकस किधर होगा, जल्दी से बताना, इसका सेंटर और फोकस किधर होगा। तो आप बोलोगे कि सर इसका सेंटर तो इधर ही कहीं पर होगा, इसका फोकस तो इधर ही कहीं पर होगा, सेंटर इधर ही होगा, फोकस इधर ही होगा, मान लो सेंटर ही फोकस। तो जल्दी बता दो बाबू, सेंटर इसका क्या चीज में आया, माइनस में, फोकस इसका क्या चीज में आया, माइनस में। तो सेंटर से न्यूमेरिकल तो बनता नहीं, फोकस से बनता है। तो जल्दी बताना बाबू, concave mirror नहीं लिख रहे, कनकेव के लिए ही सही है। फोकल लेंथ बताओ किधर है, इधर है ना, नेगेटिव माइनस में। कनकेव का फोकल लेंथ नेगेटिव होता है बाबू। सेंटर भी इधर है, नेगेटिव ही है, तो सेंटर से मतलब है नहीं। अच्छा, एक वर्ड होता है यू और एक होता है भी। यू क्या होता है भाई और भी क्या होता है, आज ये भी न्यूमेरिकल में सीखेंगे। यू का मतलब ऑब्जेक्ट का दूरी, आपका दूरी, आप शीशवा से कितना दूर पे खड़ा ही हो। और भी का मतलब आपका जो इमेज बनेगा, आपका जो प्रतिबिंब बनेगा, वो शीशवा से कितना दूरी पर है। यू का मतलब आप कितना दूरी पर खड़ा हो मिरर से या लेंस से। और भी का मतलब आपका इमेज कितना दूर खड़ा है। पहले यू आएगा कि भी आएगा, तो यू आएगा, तो पहले तुम आएगा शीशवा के आगे, तब ना तोर फोटोया छपेगा। तो यू का मतलब आपका दूरी, ऑब्जेक्ट का दूरी। अब यहां पर समझना बाबू, अब यहां पर अच्छे से समझना, ऑब्जेक्ट को किधर रखोगे? पेंटवा जिधर किए हैं उधर। अपना फेस को आप कहां रखोगे? शीशवा के इधर रखोगे, नाक सांप है नाक सांप के आगे रखोगे कि पीछे रखोगे? आपको अपना फेस देखना है किधर रखोगे, जल्दी से बताओ किधर रखोगे फेस। तो तय बात है आप इधर ही रहोगे, इधर सेंटर पे रहोगे या सेंटर फोकस के बीच में रहोगे या इधर अनंत पे रहोगे, कभी भी रहोगे तो इधर ही रहोगे। तो यू का जो दूरी आएगा बाबू देखो तो क्या चीज में आएगा, माइनस में आएगा, तो you negative. जानता है यू में हम रट्टा हम लोग मार लिए थे मैट्रिक में, यू हम लोग मैट्रिक में रट्टा मार लिए थे, मजा आता था, रट्टा मार लिए थे। यू हमेशा नेगेटिव होगा, चाहे कोई मिरर रहे, कनकेव रहे चाहे कन्वेक्स रहे, मजा आता था यू में। आज गहराई समझेंगे, you negative क्यों हुआ समझ में आ गया? You negative क्यों हुआ समझ में आ गया बाबू? मनीष कुमार काफी खुश है, उनको ये सब चीज शायद पहले नहीं समझ में आता होगा, अब बहुत मजा आ रहा है उनको, पढ़ाई उनको अब अच्छा लगने लगा है, काफी खुश है। बहुत बहुत बधाई मनीष जी। Nayan classes का यही प्रयास रहता है कि जितना भी बच्चा है जिसको पढ़ाई मुश्किल लगता है उसको पढ़ाई आसान लगे लगे। सच्चाई बताएं, ये सब टॉपिक ना मास्टर साहब पढ़ाना चाहते हैं और ना बच्चा लोग पढ़ना चाहता है। मास्टर साहब को भी अजीब लगता है पढ़ाने में, अब बच्चा लोग को भी अजीब लगता है, लेकिन ये सबसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है बाबू। चलो टॉपिक में आ जाओ। तो यू समझ गया बाबू, यू, यू का मतलब आप अपने आप को जिधर फेस रखोगे, तो आप तो फेस रखोगे इधर में ही, तो देखो तो एक्स किधर है, माइनस तरफ है ना, तो इधर कभी भी रहोगे तो माइनस में ही होगा, तो यू का वैल्यू नेगेटिव। अब जल्दी बताओ भी क्या आएगा, भी बाबू भी भी हम लोग बता देंगे, ऐसे तो एफ और यू पता है ना, तो न्यूमेरिकल बनाओगे तो भी अपने आप आ जाएगा, लेकिन हम लोग भी भी बना देंगे। जल्दी बताना, पांच कंडीशन में इमेज किधर बनता है, इधर ही बनता है ना पांच कंडीशन में, तो पांच कंडीशन में नेगेटिव ही आएगा, पांच कंडीशन में नेगेटिव ही आएगा, लेकिन एक कंडीशन में पॉजिटिव आ जाएगा। कौन सा एक कंडीशन में पॉजिटिव आएगा? जब आपका इमेज बन जाएगा मिरर के पीछे। तो देखो मिरर के पीछे बना यानी इधर बन गया ना, इधर क्या चीज आ जाएगा, पॉजिटिव। तो पांच कंडीशन में concave mirror में नेगेटिव भी का वैल्यू आएगा। एक कंडीशन ऐसा है जिसमें पॉजिटिव आ जाएगा, एक कंडीशन में पॉजिटिव आ जाएगा।
ठीक है बाबू, इतना बात समझ में आ रहा है। अच्छा एक बात बताओ, हाइट आ जाता है माइनस में, न्यूमेरिकल बनाओगे तो हाइट आ जाता है माइनस में, तो जल्दी बताओ, मेरा हाइट है मान लो पांच फीट दो इंच, कोई बोला कि मेरा हाइट है माइनस पांच फीट, तो ऐसा हो सकता है क्या? किसी का हाइट माइनस में हो सकता है? नहीं हो सकता है। लेकिन अगर हाइट माइनस में हो रहा है, इसका मतलब उसका इमेज कैसा है, उल्टा है। देखो अगर आप ऐसे खड़े हो सीधा, तो देखो आपका हाइट कितना आया, यहाँ देखो तो दो है, तीन है, पॉजिटिव आया। लेकिन पांच कंडीशन में इमेज कैसा बनता है, इधर की ओर बनता है उल्टा, तो देखो तो कितना आया, देखो माइनस में आया। तो अगर हाइट माइनस में है, इसका मतलब ये नहीं कि वो माइनस में है, इसका मतलब सिर्फ यही है कि उसका उल्टा इमेज बना है, इसका मतलब यही है कि उसका उल्टा इमेज बना है। तो ओवरऑल हम लोग समझ गए कि कनकेव अगर रहेगा तो फोकल लेंथ माइनस में रहेगा, क्योंकि इधर की ओर फोकस है। You minus में होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट को हम लोग इधर ही रखते हैं। भी पांच कंडीशन में इधर बनता है इमेज। इमेज वाला वीडियो देखे थे ना, अनंत पे रखते हैं तो फोकस पे बनता है, तो फोकस पे यही बनाना, कहाँ फोकस है, यहाँ बना, तो माइनस में ना बना। जैसे जैसे आप नजदीक आते हो इमेजवा दूर भागता है, तो हमेशा तो इमेज इधर ही बन रहा है, यानी माइनस में ही बन रहा है। तो भी का वैल्यू पांच कंडीशन में माइनस में आता है, एक एक कंडीशन में प्लस में आता है जब मिरर के पीछे बन जाएगा तब। तो कनकेव वाला हमको लगता है बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो कनकेव क्लियर है। अब आ जाओ कन्वेक्स में। कनकेव समझ गया, अब आ जाओ कन्वेक्स। कन्वेक्स यानी कि उत्तल। उत्तल के लिए समझ लो बाबू, एकदम अच्छा से समझना। इधर x प्लस में वन टू थ्री फोर फाइव, इधर x माइनस में minus one minus two minus three minus four minus five, और ऊपर y का वैल्यू प्लस में होता है। ये सब तो हम लोग जानते हैं बाबू। जल्दी से बताओ उत्तल दर्पण कैसे के बनाओगे, convex mirror कैसे का होता है? तो हम बताए थे ना डायलॉग, नाक साफ concave mirror अवतल, और राज सर का पेट उत्तल। तो राज सर का पेट बना दो बाहर उभरा हुआ। तो देखो बाबू मान लो ऐसे ही बनाओ, ऐसे बनाते थे कनकेव, इधर पेंट मार देते थे, और ऐसे बनाते हैं इधरे पेंट मारते हैं। ठीक है, तो उभरा हुआ बनाओ बाबू।
बना दिए, इधर ही पेंट मार दिए हैं। जल्दी से बताना बाबू सारे बच्चे, जल्दी से बताना सारे बच्चे, सच सच बताना इसका फोकस किधर है, ईमानदारी से बताना कि किधर से गोल बना हुआ है, एकदम ईमानदारी से बताना। एक बच्चा बोल रहा सर पटना में बहुत गर्मी है बाबू, मैं कल पटना, कल मैं देखो आज ही रात का मेरा पटना में ट्रेन था पटना के लिए, लेकिन अब आज नहीं आ रहे हम, कल हम पटना आ रहे हैं, फिर लगातार तीन चार दिन पटना रहेंगे और दस बारह दिन के बाद डेली पटना ही रहना है। क्या करेगा बाबू, पटना तो गर्म है, गर्म गर्मी तो इस साल हर जगह का रिकॉर्ड तोड़ने वाला है, लेकिन जितना भी परीक्षा है ध्यान देना गर्मी में होता है, क्या पता क्या है, ठीक है, जितना भी परीक्षा है गर्मी में होता है। तो जल्दी से बताओ इसका फोकस और सेंटर किधर है? तो बाबू इधर से गोल बनेगा ना, इधर से ना गोल बनेगा, तो सेंटर इसका किधर होगा, इधर ही होगा कहीं, फोकस इसका इधर ही होगा कहीं, जो भी होगा इधर ही होगा ना, सेंटर फोकस इधर ही होगा ना। तो जल्दी बताओ इसका फोकस कहाँ आया, जल्दी बताओ कहाँ आया बाबू फोकस इसका, ये साइड में, इस साइड में, नेगेटिव के पॉजिटिव, पॉजिटिव, तो इसका फोकस आप अपना माइंड से कर लोगे बाबू कि कनकेव होता है इधर की ओर माइनस, कन्वेक्स होता है इधर की ओर प्लस, आप अपना ब्रेन से कर सकते हो। यू बताओ, यू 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 यानी ऑब्जेक्ट को आप किधर रखोगे, जल्दी बताओ, इधर पेंट किया हुआ इधर फेस रखोगे या आप इधर ही रहोगे, जल्दी बताओ, इधर ही रहोगे, इधर ही रहोगे। तो जल्दी बताओ ये जो दूरी है क्या चीज में है, देखो तो क्या चीज में है, माइनस में है, इसीलिए तो हम लोग कसम खा लिए थे, इसीलिए तो हम लोग कसम खा लिए थे कि यू हमेशा नेगेटिव, यू हमेशा नेगेटिव, इसीलिए तो हम लोग कसम खाए थे यू हमेशा नेगेटिव। जल्दी से भी बताओ, भी भी। अच्छा इसमें दो एगो कंडीशन होता था ना, कन्वेक्स वाला में दो एगो कंडीशन होता था, और दोनों कंडीशन में इमेज इधर बनता था, इधर इधर, कभी फोकस पे बनता था, कभी मतलब जो भी इधरे बनता था, छोटा बनता था और सीधा बनता था। तो भी कैसा आया इधर पॉजिटिव। देखो भी, भी से ज्यादा मतलब नहीं रहता है, भी तो हमेशा निकालने देता है, भी तो हमेशा निकालने देता है, आपको एफ और यू पता होना चाहिए। तो हम बता भी दिए, एक जगह फिर से अच्छे से लिख देते हैं, यहां लिख लो कनकेव यानी कि अवतल, और यहां लिख लो कन्वेक्स यानी कि उत्तल। और जो चीज मिरर में होगा वही लेंस में भी होगा बाबू, ठीक है। जल्दी बताना, यू कनकेव का भी नेगेटिव, कन्वेक्स का भी नेगेटिव, दोनों का माइनस में। क्यों बाबू? क्योंकि ऑब्जेक्ट को हमेशा इधर ही रखते हैं, इधर ही रखते हैं, ऑब्जेक्ट को हमेशा इधर ही रखते हैं, इसीलिए यू दोनों का माइनस में होता है बाबू। एफ बात करो, फोकस, फोकस का बात करो बाबू, फोकस का तो कनकेव में माइंड में आ जाएगा कि इधर के फोकस नेगेटिव, कन्वेक्स में इधर का फोकस पॉजिटिव, एकदम माइंड में आ जाएगा बाबू, माइंड में आ जाएगा कि कनकेव में इधर का फोकस और कनकेव कन्वेक्स में इधर का फोकस, माइंड में आ जाएगा। इधर है तो पॉजिटिव, इधर है तो नेगेटिव, हाइट ऊपर है पॉजिटिव, नीचे है नेगेटिव। हमको लगता है सारा बात इतना समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो यू एफ चल जान गए। अच्छा भी, तो भी इतना ज्यादा जानने की जरूरत है नहीं है, यू और एफ चाहिए तो भी अपने आप बन जाएगा। लेकिन हाँ, हम लोग जानते हैं कि सर पांच कंडीशन में तो नेगेटिव ही आएगा, एक एक कंडीशन में पॉजिटिव आएगा। और वो कौन सा कंडीशन है बहुत बार पूछा है, जब ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में होगा तब इसका भी तो पॉजिटिव ही होगा। तो हम लोग रट्टा मारे थे कन्वेक्स में सब पॉजिटिव, लेकिन यू तो कसम खा लेना नेगेटिव ही होता है। कनकेव में सब नेगेटिव, सब नेगेटिव, देखो सब नेगेटिव ही है, हाँ, लेकिन एक कंडीशन में भी खाली पॉजिटिव होता है। ठीक है बाबू, इतना बात सारा समझ में आ गया। अब चलो एग्जाम का क्वेश्चन पे आते हैं, न्यूमेरिकल पे आते हैं। अच्छा एक चीज और यहां पर समझना, concave mirror का फोकल लेंथ क्या चीज में था, नेगेटिव था ना, तो कनकेव लेंस भी होगा ना, कनकेव लेंस भी होगा तो फोकल लेंथ नेगेटिव ही होगा, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने का जरूरत नहीं। convex mirror होगा तो फोकल लेंथ होगा पॉजिटिव, तो कन्वेक्स लेंस भी होगा तो फोकल लेंथ पॉजिटिव ही होगा। मतलब मिरर लेंस जो हो सबके एफ अगर माइनस में तो माइनस में ही होगा, प्लस में तो प्लस में ही होगा, इसमें चेंजिंग नहीं करते हैं। हाँ कंडीशन अति चेंज होता है, जैसे छह कंडीशन रहता है concave mirror में तो वही छह कंडीशन कन्वेक्स लेंस में होता है, ये चीज होता है, लेकिन बाकी एफ माइनस प्लस वही लेना है जो है। ठीक है बाबू, चलो अब टॉपिक पे आते हैं।
चलो टॉपिक पे आते हैं बाबू सारे बच्चे को। और jharkhand polytechnic वाले बच्चे, आपका हम कल वीडियो में ही बता दिए क्या क्या चैप्टर आपको पढ़ना है, और वो सारा ऐप में पढ़ाया हुआ है, आप उस पर विशेष फोकस कर दो, ठीक है। और आपका हम क्रेश कोर्स लॉन्च करने वाले हैं, क्रेश कोर्स के अंदर बहुत सारा वीडियो डालने वाले हैं, खाली उतने देख लोगे तो गर्दा उड़ा दोगे। तो jharkhand का क्रेश कोर्स हम आज रात में ही लॉन्च कर देंगे ऐप के अंदर में, लेकिन ये सब फीचर ऐप के अंदर में मिलेगा। जो पहले से जुड़े हुए हैं उसको भी कोई दिक्कत नहीं, आपका एक क्रेश कोर्स दिख जाएगा, ऐसे लिखा हुआ रहेगा क्रेश कोर्स, और उसी के अंदर में जितना वीडियो रहेगा फिजिक्स chemistry मैथ का उतना देख लेना, गर्दा उड़ा दोगे। उसी के अंदर में बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पीडीएफ भी देंगे, वो सब कर लेना, काम हो जाएगा, ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। jharkhand 12 साल से काम कर रहे हैं, jharkhand polytechnic बिहार के लिए काम कर रहे हैं 4 साल से। बिहार में भी हर साल गर्दा उड़ा के रिजल्ट मेरा हो रहा है, और इस साल तो और शानदार होगा, क्योंकि इस साल तो हम पटना में ही हैं। 2 साल पहले भी पटना में क्लास करवाए थे, लेकिन कोरोना कारण फिर गड़बड़ हुआ था, लेकिन इस साल तो फुल्ली हम लोग पटना में हैं। 10-12 दिन खाली रहेंगे धनबाद में, और वो भी लगातार नहीं, कल हम पटना निकल रहे हैं, फिर 3-4 दिन पटना में ही रहेंगे, फिर 3-4 दिन के लिए आएंगे धनबाद, उसके बाद फिर पटना चले जाएंगे, और फिर पटना तो रेगुलर रहना है। तो इसीलिए जो बच्चा को पटना आना है उसका स्वागत है, bihar polytechnic का तैयारी करने के लिए, bihar paramedical का तैयारी करने के लिए एकदम स्वागत है। टॉपिक पे आते हैं बाबू, टॉपिक पे आते हैं। एक होता है बाबू मिरर फार्मूला, बहुत बार आया है क्वेश्चन, दर्पण सूत्र हिंदी में बोलते हैं। तो जल्दी से बताओ बाबू, मिरर फार्मूला आप लोगों को याद है ना? जल्दी से बताना तो कौन होता है मिरर फार्मूला, जल्दी से बताना। इनमें से कोई नहीं, या ये को और दिए देते हैं।
चार फॉर्मूला दिए हैं बाबू, इसमें से बताओ सही कौन है। मिरर फॉर्मूला, दर्पण सूत्र, बहुत बार एग्जाम में पूछा है बाबू। ऑप्शन इससे हार्ड देता है, हम ऑप्शन इजी दिए, अभी हार्ड देंगे हम ऑप्शन। जल्दी से बताओ सारे बच्चे। ऐप में जल्दी से आप लोग रिप्लाई दो बाबू, पोलिंग पोलिंग करो। ऐप में पोलिंग का ऑप्शन चला गया है बाबू। मिरर फॉर्मूला, दर्पण सूत्र क्या होता है बताओ। ये चारों में से कौन कोई सही दिख रहा है क्या आपको? जो अच्छा से नहीं याद किया होगा उस विकेट गिर जाएगा, कंफ्यूज हो जाएगा, कहाँ प्लस होता है कहाँ माइनस होता है, कौन बराबर में होता है। अगर सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, अब पूरी सब्जी बटी, पूरी सब्जी बट जाएगा बाबू, विकेट गिर जाएगा, आपको एकदम डाउट हो जाएगा कि कौन होता है। लेकिन हमको खुशी हो रहा है कि ऐप में जितना भी बच्चा वोट कर रहा है, लगभग बच्चा जो है वो सही वोट कर रहा है। और कुछ बच्चा कंफ्यूज हुआ है, लेकिन लगभग बच्चा सही वोट कर रहा है। यूट्यूब पर भी सारे बच्चे कमेंट में बताइए, यूट्यूब पर भी सारे बच्चे कमेंट में बताइए। एक बच्चा बोल रहा है कि सर आप जैसा पढ़ाते हैं काफ़ी इजी में समझ आता है। बाबू मेरा प्रयास यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा को इजी से इजी कैसे सिखा सकूं, कैसे दूध भात लगने लगे। मेरे पे तो बहुत बार आरोप लगाता है कि सर आप खाली इजी इजी पढ़ाते हैं। बाद में हमको समझ में आया कि नहीं, हम इजी इजी नहीं पढ़ाते हैं बाबू, जो पढ़ा देते हैं वो इजी लगने लगता है, उसमें मेरा क्या गलती है। अब ये सब तो बहुत सारे लोग को हार्ड लगता है, मेरा बच्चा को इजी लगेगा। देखो इसका राइट आंसर सी है बाबू।
इसका राइट आंसर सी है, one by V plus one by U बराबर होता है वन बाई एफ के। तो ये थोड़ा सा घुरा के लिख दिया तो क्या डर जाएंगे। देखो मिरर फार्मूला होता कौन है ये समझो। मिरर फार्मूला दर्पण सूत्र, हम लोग ऐसे रट्टा मारे थे, one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, यही रट्टा मारे थे। तो one by V one by U जोड़ में और बराबर में वन बाई एफ, तो अगर ऐसा दे देगा तो डर जाएंगे। One by V one by F बराबर one by V plus one by U, ऐसा देंगे तो क्या दूसरा चीज हो गया, या वन बाई वी के जगह वन बाई यू हो जाए पहले और वन बाई वी बाद में हो जाए तो क्या ये गलत हो जाएगा? बिल्कुल सही है भाई। तो ये है आपका मिरर फार्मूला। इसके साथ हम अभी खेला खेलेंगे। और जो jharkhand में एक क्वेश्चन आया था इसी के साथ फार्मूला के साथ खेल दिया था, तो अभी हम खेल के दिखाएंगे, ठीक है। मिरर फार्मूला हो गया ना। दूसरा क्वेश्चन बाबू, ये दो एकदम फेवरेट है बाबू, फेवरेट। लेंस फार्मूला, जल्दी बताओ बाबू, लेंस फार्मूला, लेंस फार्मूला बताइए क्या होता है। ऑप्शन दे दे, one by V minus one by F बराबर one by U, one by U minus one by V बराबर one by F, one by F minus one by V बराबर वन बाई यू। चौथा option one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। चार चार ऑप्शन दिए है बाबू। लेंस फार्मूला, ये क्वेश्चन नंबर टू इसको कर देते हैं। मिरर फार्मूला तो आप लोग सीख गए, one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, ये भी सही है, ये भी सही है। यू और वी दोनों प्लस में होना चाहिए एक ही साथ, बस ये ध्यान रखना, और वन बाई एफ बराबर में होना चाहिए। एक और रट्टा मार लो, बाकी तीरा घींची होता है, ऐसे भी तो दे सकता है। देखो one by F plus one by U इधर आ जाएगा तो माइनस वन बाई यू बराबर वन बाई वी, ये भी तो हो सकता है, नहीं हो सकता है, ये भी हो सकता है। देखो माइनस वन बाई यू इधर जाएगा तो plus one by U, one by V plus में आ गया, आ गया। तो कुछ भी खेल कर सकता है बाबू, फार्मूला आपको याद एकदम रहेगा तभी विकेट नहीं गिरेगा।
एक बच्चा बोल रहा है कि sir I know you from 2019, जब से मैं टेंथ में था। बहुत खुशी होता है बाबू, 2019 से आप जान रहे हो, यानी चार साल से आप मुझे जान रहे हो। चार साल से मैं जैसा था वैसा ही हूँ, ठीक है। चार साल से बच्चा लोग को प्यार से लगातार पढ़ाते आ रहा हूं। चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से सारे बच्चे। कृति सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद बाबू, जल्दी से इसका ऑप्शन दीजिए। तो लगभग बच्चा इसको डी बोल रहा है बाबू, डी। देखते हैं ऐप में क्या बोल रहा है। ऐप में भी इसका वोटिंग करा देते हैं बाबू। क्वेश्चन नंबर टू, ऐप में भी पोलिंग में हम डाल दिए हैं। लेंस फॉर्मूला बहुत बार सवाल आया बाबू, मिरर फॉर्मूला से लेंस फॉर्मूला से बहुत बार क्वेश्चन आता है, तो इसमें भी सही वोट जा रहा, बहुत अच्छा लग रहा बाबू। लगभग बच्चा सही बताता है बिना मेरे पढ़ाए तो बहुत मजा आता है। हम तो पढ़ाए नहीं, मेरा लेंस फॉर्मूला तो अभी हम बताए नहीं है, लेकिन फिर भी लगभग बच्चा सही बता रहा है। तो इसका आंसर डी होगा बाबू। One by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। यहाँ ध्यान देना, बहुत सारा बच्चा कंफ्यूज में बी भी बोल रहा है, यू में से बी भी नहीं घटेगा, यू में से भी नहीं घटेगा बाबू, भी में से यू घटेगा, याद रखना। यू में से भी नहीं घटेगा, भी में से यू घटेगा, ठीक है बाबू। तो ओवरऑल ओवरऑल बात को समझो आप, ये दो चीज रट्टे मार लो तो फायदा होगा। अब बहुत फॉर्मूला के साथ खेलेगा बाबू, हम खेल के अभी दिखाएंगे। Mirror formula one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, ये कर लेना, ठीक है। ये एकदम ध्यान में देखना, भी यू दोनों जोड़ में है बराबर वन बाई एफ। अब इधर तीरा घींची हो सकता है, बहुत सारा चीज इसमें हो सकता है, लेकिन इसको ध्यान रखना, मिरर फार्मूला है। और लेंस फार्मूला, सेम चीज छापो, one by V one by U, बस ये दोनों के बीच में माइनस। इसीलिए हम वन बाई वी पहले लिखवाते हैं ताकि वन बाई वी में वन बाई यू घटाओ। अगर वन बाई यू पहले लिखे वन बाई वी बाद में लिखे तो गलत ये नहीं होगा, लेकिन ये गलती हो जाएगा, इसीलिए वन बाई वी हम पहले लिखते हैं, माइनस वन बाई यू बराबर वन बाई एफ। ठीक है बाबू, तो जल्दी से एग्जाम में जैसा हुबहू ऑप्शन दिया था वैसा ऑप्शन दे आप लोगों को। एग्जाम के जैसा हुबहू ऑप्शन दे। चलो लेंस फॉर्मूला से देते हैं बाबू, इस बार बहुत सारा बच्चा का विकेट गिरेगा। बताओ इनमें से कौन सा लेंस फार्मूला है? F बराबर U V U minus V, F बराबर U minus V U V, F बराबर V minus U U V, F बराबर U V U minus V। लिख दिया क्या? हाँ ये तो लिख दिया। V माइनस यू तीनों लिख दिए, यू भी ऊपर, यू भी ऊपर, V माइनस यू नीचे v माइनस यू लिखे हैं, u माइनस वी, तो यहाँ v माइनस यू कर दो। चार ऑप्शन दे दिए बाबू, चारों एकदम मिलता जुलता, चारों मिलता जुलता। लेंस फॉर्मूला आपको बताना है, जल्दी से बताओ, मैं ऑप्शन दे रहा हूं बाबू। क्वेश्चन नंबर थ्री, पोलिंग करो बाबू। और ऐसा जो है बाबू एग्जाम में आपका देता है, इसीलिए एग्जाम में जो देता है बाबू वही हम डिस्कस करते हैं। एक और बात बता दे रहे हैं, नहीं तो वो सब टॉपिक हम डिस्कस ही नहीं करते जो परीक्षा में नहीं आता है। एग्जाम में जिस क्वेश्चन को हम देखे हैं कि बार बार आता है, उसी पे हम समय देते हैं, उसी पे हम चर्चा करते हैं।
तो देखो बाबू इस बार बहुत सारा बच्चा उलझ गया और, और इस बार जो आंसर आ रहा है मिलता जुलता आ रहा है, लगभग बच्चा के इक्वल वोट आ रहा है। ए को भी उतना ही वोट जा रहा है, सी को भी उतना ही वोट जा रहा है, डी को भी उतना ही वोट जा रहा है, बी को हल्का सा कम गया है, लेकिन लगभग वो ऐसा ही वोट मिल रहा है। ठीक है, और यूट्यूब में सारे बच्चे बताओ, यूट्यूब वाले बच्चे आप लोग लाइक नहीं करते हो, लाइक नहीं करते हो, शेयर तो करबे नहीं करते हो, लाइक भी नहीं करते हो, कम से कम लाइक शेयर वेयर बढ़ाएगा तब ना। सब्सक्राइब करने हम नहीं बोलते हैं तो तू लोग करता नहीं है। ठीक है, तो चलो कम से कम अच्छा लगे तो लाइक करो। तो लगभग बच्चा इसमें मिक्स मिलता जुलता वोटिंग कर रहा है। बहुत सारा बच्चा जो है इसमें ज्यादातर बच्चा जो है डी को बोल रहा है और बहुत सारा बच्चा ए भी बोल रहा है, सी भी बोल रहा है, इसमें मिलता जुलता आ रहा है बाबू। ऐप में बता देते हैं ज्यादा बच्चा किसको वोट किया है। ऐप में सबसे ज्यादा वोट ए को गया है और उसके बाद सी को गया है, ए और सी को सबसे ज्यादा वोट गया है। चलो देखते हैं, ऐसे बता पाना बहुत मुश्किल है बाबू। फार्मूला पहले क्या याद किए हो, लेंस फार्मूला ये बताओ। हम लोग याद किए हैं one by V minus one by U बराबर one by F. Lens formula हम लोग यही याद किए हैं। तो इसको थोड़ा सा घुरा के लिखो क्योंकि सब में एफ बराबर है ना, तो ऐसे लिखो वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U. अरे यही चीज वह लिखे हैं, कोई दूसरा चीज नहीं लिखे हैं। तो जल्दी बताओ वन बाई एफ बराबर क्या होगा, वी और यू का एलसीएम, तो यू भी लिखो या भी यू लिखो, इसमें कोई टेंशन है नहीं। लेकिन देखो ऊपर कैंचिया गुना होगा, यू को एक से गुना होगा तो यू, और भी को एक से गुना होगा तो भी। यहां ध्यान देना, अरे भी से भी कट गया तो यू ना बचा, या कैंचिया गुना ना होगा, यू को एक से गुना यू और भी को एक से गुना भी, तो यू माइनस भी यू बटा भी। लेकिन ये वन बाई एफ बराबर है, यहां विकेट गिरता है बच्चा लोग का, ये वन बाई भी बराबर वन बाई एफ बराबर है, तो हमको तो एफ बराबर निकालना है, यानी नीचे वाला ऊपर भेज दिए, तो पलटनिया मारो इसको भी, यू भी को ऊपर भेज दो और यू माइनस भी नीचे भेज दो।
तो इसका राइट आंसर है ऊपर में यू भी, नीचे में यू माइनस भी। ये ऑप्शन कहाँ दिख रहा है? ए ए। तो जो बच्चा डी बोल रहा था वो विकेट गिर गया, सिर्फ v माइनस यू के कारण विकेट गिर गया, क्योंकि यहाँ कैंचिया गुना होता है, यू से भी घटता है। ठीक है, कैसे विकेट गिरा समझ में आ गया? समझ में आ गया बच्चे? यहाँ विकेट गिर गया ना, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है हमेशा। अब पावर वाला में तो हमको नहीं लगता किसी बच्चा को गड़बड़ी होगा, जल्दी से वो क्वेश्चन बनाओ तो। कनकेव लेंस है, अवतल लेंस है, जिसका फोकल लेंथ, जिसका फोकल लेंथ 40 सेंटीमीटर है, तो पावर बराबर क्वेश्चन मार्क। पावर कितना होगा बाबू, पावर कितना होगा जल्दी से आपको ये बताना है। Option A minus zero point two five, option B minus zero point zero two five, option C two point five. अच्छा डायोप्टर सब में डालना है, dioptre D D two point five dioptre minus two point five dioptre. जल्दी से बताइए, ये क्वेश्चन नंबर इसको कर देते हैं 5। जल्दी से सारे बच्चे बताइए, एक कनकेव लेंस है, फोकल लेंथ 40 सेंटीमीटर है, तो पावर इसका कितना होगा ये बताना है आपको। जल्दी से मैं इसको पोलिंग करा लेता हूं। Question number 5।
जल्दी से सारे बच्चे वोट चालू कीजिए। Nayan classes का जो ऐप है उसमें हम पोलिंग का ऑप्शन दिए हैं। जो भी ऐप में लाइव क्लास देख रहे हो उसको ये चारों ऑप्शन दिख रहा होगा। तो ए बी सी डी आप जल्दी से टिक करो कौन सा सही होगा। और बाबू सारे बच्चे पोलिंग में क्यों नहीं भाग लेते हो? सारे बच्चे पोलिंग में भाग लो, ज्यादा से ज्यादा वोट करो बाबू, ज्यादा से ज्यादा वोट कीजिए, ज्यादा से ज्यादा वोट कीजिए बाबू। यूट्यूब पे देखते हैं क्या वोट बच्चा लोग, अब यूट्यूब पे तो वोटिंग नहीं पता चलता है, सबका अलग-अलग कमेंट दिखता है। तो यूट्यूब पे बहुत सारे बच्चे बी बोल रहे हैं लेकिन बट लगा रहे हैं, B B B but, C hundred percent, कुछ बच्चा सी बोल रहा है हंड्रेड परसेंट। दीपक जी, दीपक जी बोले सी हंड्रेड परसेंट। अर्चना कुमारी जी भी बोल रहे हैं सी होगा, ए होगा। तन्नू जी बोल रहे हैं कि ए होगा। एस के सिंह jharkhand minus zero point zero two five होगा हंड्रेड परसेंट यानी बी। तो इस बार तो बाबू सब गारंटी ठोकले हैं, कोई सी को एकदम गारंटी बोल दिया है, कोई बी को एकदम गारंटी, दशरथ जी, सत्य प्रकाश जी एकदम सब गारंटी बोल रहे हैं कि बी होगा हंड्रेड परसेंट। बाबू हंड्रेड परसेंट बोलने वाला का संख्या बहुत ज्यादा है। कोई सी पे दावा ठोक दिया है, कोई बी पे दावा ठोक दिया है, है ना। कुछ बच्चा डी पे भी दावा ठोक रहे हैं, डी, डी पे भी हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं, बी पे भी हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं। ऐप वाला वोटिंग बता दे रहे हैं, ऐप में वोटिंग सबसे ज्यादा बच्चा लोग को जो वोट है वो डी पे गया है, सबसे ज्यादा वोट, और डी से जस्ट हल्का सा कम वोट बी को गया है, और उससे हल्का कम वोट ए को गया है। सी का बाबू ना के बराबर वोटिंग गया है। सबसे ज्यादा वोट जो है डी को गया है और ओकर बाद बी को गया है। डी और बी यही दोनों में से विवाद है, है ना। चलो आते हैं टॉपिक पे, टॉपिक पे आते हैं बाबू। एक बात बताना बाबू, एक चीज तो जो सी बोले थे हंड्रेड परसेंट हम सूर्य बताए हैं कनकेव यानी कि अवतल, और राज सर का पावर है कनकेव ही है और माइनस में है, तो कनकेव का पावर अभी देखे थे ना, कनकेव इधर की ओर फोकस होता है, किधर की ओर होता है, इधर की ओर, मिरर जैसा वैसा ही लेंस पावर के मामले में, फोकल लेंथ के मामले में, तो कनकेव का फोकस इधर होता है नेगेटिव, तो कनकेव लेंस का भी फोकस जो होता है नेगेटिव ही होगा, तो पावर तो नेगेटिव ही होगा। हम रटाए भी हैं, कनकेव लेंस है, कनकेव लेंस है बाबू, पावर तो नेगेटिव होगा ही, याद भी कराए हैं राज सर का पावर नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो ये कहाँ से होगा बाबू, ये तो नहीं है ना होगा, कहाँ से हो जाएगा, कहाँ से हो जाएगा? ठीक है, तो सी तो नहीं होगा। अब बात करते हैं, सुनो, पावर का फॉर्मूला क्या है, वन बाई एफ, पावर बराबर वन बाई एफ। अब देखो यहां पर वन, एफ कितना है, चालीस सेंटीमीटर। अब बहुत सारा बच्चा यहां चालीस बैठा दे रहे हैं, वन बाई चालीस और बना दे रहे हैं, तो चालीस को जब एक से भागा देंगे, जीरो बैठाए, पॉइंट दिए, फिर जीरो बैठाए, एक जीरो बैठाना होगा, चालीस दूनी अस्सी, बीस आया, जीरो, चालीस पच्चीस सौ, दो सौ, यानी ओवरऑल आया zero point zero two five, zero point zero two five. इसीलिए बहुत सारा बच्चा बी को किए हैं। तो एक बात बताना बाबू, एक बात बताना, एक बात बताना, तुमको अगर कोई बोले कि पावर का फॉर्मूला वन बाई एफ है, ठीक है, तो जब ये पिछला क्वेश्चन में चार मीटर था तो भी तुम नीचे चार लिखे थे, यहां चालीस सेंटीमीटर है तो भी तुम चालीस सेंटीमीटर लिख दोगे, अगर ये चालीस मिलीमीटर है तो भी तुम चालीस मिलीमीटर लिख दोगे। कोई मतलब उतलब है कि नहीं है? फॉर्मूला जब वन बाई एफ है तो एफ का यानी फोकल लेंथ, और लंबाई का ऐसा यूनिट होता है मीटर, तो हर हालत में आपको यहाँ मीटर वाला वैल्यू बैठाना है, हर हालत में आपको मीटर का वैल्यू बैठाना है। हम देखो मैथ पढ़ाते थे, डिस्टेंस बराबर, डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम, ये तो लगभग बच्चा जानता है। अरे दूरी बराबर, दूरी बराबर समय इनटू चाल, समय इनटू चाल।
तो ये लगभग बच्चा जानता है। हम बोलते थे कि आप बाइक चला रहे हो 50 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से, 50 किलोमीटर पर आवर, तो स्पीड 50 हो गया। अब देखो बच्चा कैसे करता था। हम बोलते थे कि तुम बाइक चला रहे हो 50 के स्पीड से, दो घंटा में कितना दूरी तय करोगे, तो ऐसे करता था 50 इंटू चाल, समय इंटू चाल, तो चाल है 50, समय है दो घंटा, तो 50 दूनी सौ। वो बोलता था कि सर 100 किलोमीटर चले जाएंगे, तो बिल्कुल सही है। फिर हम सवाल देते थे कि तेरा स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर, दो मिनट में कितना दूरी तय करोगे, दो मिनट में, तो फिर वो करता था सर 100 किलोमीटर। फिर हम सवाल देते थे कि तुम्हारा बाइक का स्पीड है पचासी किलोमीटर पर आवर, दो सेकेंड में कितना दूरी तय करोगे, तो फिर वो बोल देता था सर सौ किलोमीटर। फिर बोलता था नहीं सर सेकेंड है सर, 100 मीटर हो जाएगा, कुछ भी बोल देता था। तो ऐसे नहीं ना होता है बाबू, अगर स्पीड मेरा किलोमीटर पर आवर में है तो टाइम भी घंटा में ही होना चाहिए, मिनट में नहीं चलेगा, सेकंड में नहीं चलेगा। उसी तरह से बाबू जब मेरा फॉर्मूला है कि P बराबर वन बाई एफ, तो F यानी फोकल लेंथ, अब फोकल लेंथ का ऐसा यूनिट होता है मीटर, तो मीटर में ही होना चाहिए, दूसरा में नहीं होना चाहिए। हम यहाँ 40 सेंटीमीटर बोल दिए तो आप वन बाई चालीस से कर रहे हो, तो ये गलत बात है ना। तो 40 सेंटीमीटर को पहले आप मीटर में बदल लो, और नहीं बदलना है तो आप ही के लिए ये फॉर्मूला रेडी कर दिया गया, P बराबर वन बाई एफ, कब? जब F मीटर में रहे, जब फोकल लेंथ मीटर में रहे, और नहीं तो P बराबर हंड्रेड बाई एफ, जब F सेंटीमीटर में रहे, सीएम में रहे। वो जानता है कि फोकल लेंथ या तो मीटर में देता है या तो सेंटीमीटर में देता है। तो यदि सेंटीमीटर में रहे तो आप P बराबर वन बाई एफ ना लगा के हंड्रेड बाई एफ लगा दो, तो बतिया एक ही ना हुआ बाबू। मीटर को सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है तो 100 से भागा देंगे तो वही 100 ऊपर चला गया, तो हो गया फॉर्मूला हंड्रेड बाई एफ। क्लियर? तो जब सेंटीमीटर में रहे तो आप डायरेक्ट हंड्रेड बाई एफ लगा सकते हो, ठीक है। या तो सेंटीमीटर को मीटर में बदल लो, काम हो जाएगा। तो आपका क्या था बाबू क्वेश्चन, आ जाओ टॉपिक में। 40 सेंटीमीटर था, 40 सेंटीमीटर। ये जो आप बना रहे हो ये नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। P बराबर वन बाई एफ किए ना तो 40 बाई सौ करना होगा, मीटर में बदलना होगा, यानी ये ऐसे हो जाएगा, पॉइंट चालीस हो जाएगा। अब पॉइंट हटाओगे तो वन, दो गो संख्या तो दो गो जीरो, किसी भी तरह से करोगे तो हंड्रेड बाई फोर्टी ही आएगा। या डायरेक्ट फॉर्मूला बता दो, P बराबर हंड्रेड बाई एफ। जब फोकल लेंथ क्या चीज में रहे, सेंटीमीटर में रहे, ध्यान देना, जब सेंटीमीटर में रहे तो हंड्रेड, एफ कितना है चालीस, जीरो जीरो कट गया, चार से दो बार में चार दुनिया आठ, चार पच्चीस बीस, और पावर तो माइनस में होगा ही होगा, कनकेव का फोकल लेंथ माइनस में होता है भाई, ठीक है, तो माइनस चालीस भी लिख सकते हो आप, मतलब ओवरऑल कट छट के माइनस टू पॉइंट फाइव आया। तो इसका राइट आंसर डी है बाबू, डी, हंड्रेड बाई एफ कर दो सीधे। तो जो जो बच्चा डी बोला है इसका मतलब वो ये चीज को पकड़ा कि यहाँ चालीस सेंटीमीटर है, ठीक है बाबू, समझ में आ गया। चलो एक क्वेश्चन और बनाते हैं, समझ में आ गया ना बाबू। चलो तो पावर और फोकल लेंथ वाला देगा तो हमको लगता है तू लोग बना देगा, हमको नहीं लगता कि तू लोग को इसमें फंसोगे, इसमें नहीं ना फंसोगे। चलो तो अभी जो बात करेंगे बाबू वो बात करते हैं, एक concave mirror है बाबू, concave mirror यानी क्या है, अवतल दर्पण। एक concave mirror है बाबू, अवतल दर्पण है, जिसका फोकल लेंथ है बाबू 25 सेंटीमीटर। फोकल लेंथ कितना है बाबू, 25 सेंटीमीटर। तो हम बोलेंगे 25 सेंटीमीटर, लेकिन आपको लिखना होगा माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। क्वेश्चन में फोकल लेंथ 25 सेंटीमीटर देगा, लेकिन आपको लिखना होगा माइनस पच्चीस। क्यों लिखोगे, कनकेव है, फोकस माइनस में होता है। एक ऑब्जेक्ट लिए है बाबू जो मिरर से, concave mirror से 50 सेंटीमीटर के दूरी पर रखे हैं। कितना दूरी पर रखे हैं बाबू? कृति सिंह बोल रही है पुराने दिनों की याद आ गई। बिल्कुल चार साल पांच साल पहले ये सब पढ़े होंगे। तो जल्दी बताना, एक ऑब्जेक्ट को हम लोग रखे हैं 50 सेंटीमीटर के दूरी पर, तो यू तो हमेशा माइनस में होता है, तो यू आपको माइनस पचास लिखना होगा, अगर प्लस में लिख दोगे विकेट गिर जाएगा। तो आप दो चीज बताओ, एक बताओ कि इमेज का डिस्टेंस बताओ, इमेज का डिस्टेंस बताओ कहां कितना दूरी पर इमेज बनेगा, पहला सवाल, यानी कि भी बताओ, पहला सवाल भी बताओ। दूसरा सवाल बताओ कि उल्टा बनेगा कि सीधा बनेगा, दूसरा सवाल, अच्छा पहले भी बताओ ना, उसके बाद बात करेंगे।
पहले भी बताओ उसके बाद बात करेंगे, पहले भी बताओ उसके बाद बात करेंगे। एक बच्चा बोल रहा है सर ऑप्शन में डायोप्टर दिया हुआ है और डायोप्टर का ऐसा यूनिट मीटर होता है। अरे बाबू सिंपल सा समझना, अरे हंड्रेड बाई एफ कोई फॉर्मूला नहीं है, पांचवा जो बेलूर होता है उसके लिए कर दिया गया हंड्रेड बाई एफ। अरे जब तुम सेंटीमीटर को मीटर में बदलोगे तो सौ से भागा दोगे ना, वही सौ ऊपर चला गया तो हंड्रेड बाई एफ बोल दिए, कुछ है थोड़े। एक बच्चा लिख रहा है कि सर मैं आपसे ही पढ़ा था, मुझे मेरा मनपसंद मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिला पटना तेरह में, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद बाबू, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का प्यार ऐसा ही मिलता रहे। इस साल भी आप लोग का बहुत सारा जूनियर लोग, आप लोग का छोटा भाई बहन लोग तैयारी कर रहा है और आप ही लोग से उन लोग को हिम्मत मिलता है, नहीं तो उन लोग तो कितना बार टेंशन में हो जाता है, क्या होगा, न रिजल्ट होगा नहीं होगा, सर जो पढ़ाते हैं आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन आप लोग जब लाइव बताते हो तो जितना आपके जूनियर लोग इस सब कमेंट को देखते हैं तो उसको समझ में आता है कि नहीं सर को इतना बच्चा लोग प्यार ऐसे ही नहीं करता है। तो लगभग बच्चा आंसर देना चालू कर दिया, हम भी ऑप्शन देते रहे बाबू, सौ सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर, मिरर से दूरी पूछ रहा बाबू, रुक जाओ ऑप्शन थोड़ा हाई लेवल कर देते हैं, हिंदी में लिख देते हैं, पचास सेंटीमीटर मिरर के आगे, मिरर के पीछे, ऑप्शन सी पचास सेंटीमीटर मिरर के पीछे, डी, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताना बाबू, जल्दी से सारे बच्चे बताओ। ये छह नंबर समझो कि क्वेश्चन है, क्या होगा जल्दी से बताइए सारे बच्चे।
पोलिंग का ऑप्शन चला गया है बाबू ऐप में, और एक वो हम जादू सिखाएंगे, तुरंत ही इसका आंसर बताओगे। आज हम चाह रहे कि पूरा गहराई सिखा दे। इसको तो फॉर्मूला से आप बना ही सकते हो। मिरर, अरे मिरर है ना, तो one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, इसी पे बैठा दो, one by V plus one by U. अच्छा वन बाई we बराबर डायरेक्ट करो ना, क्योंकि आपको तो भी निकालना है ना, तो वन बाई we बराबर क्या, one by F minus one by U, one by V बराबर तो यही होगा। अब यही फॉर्मूला पे बैठा दो, वन बाई we बराबर one by F, focal length कितना है माइनस पच्चीस, minus one by U, U कितना है माइनस पचास, we minus minus हो गया प्लस पचास। अब इसको सॉल्व कर दो, वन बाई we बराबर पचास, ये माइनस को ऊपर भेज दो ना, पचास पच्चीस का एलसीएम पचास, पच्चीस से दो बार में कटा, ऊपर माइनस दो प्लस एक, वन बाई we बराबर माइनस वन बाई पचास। इसका मतलब ओवरऑल भी का वैल्यू माइनस पचास आया, भी का वैल्यू माइनस पचास आया बाबू। तो जल्दी बताओ, यहाँ सौ सेंटीमीटर है, यहाँ पचास सेंटीमीटर मिरर के पीछे है, यहाँ पचास सेंटीमीटर मिरर के, अरे पीछे एगो आगे लिखेंगे ना, दोनों पीछे लिख दिए, एगो मिरर के आगे लिखो, मिरर के आगे, एगो मिरर के आगे, एगो मिरर के पीछे। जल्दी से सारे बच्चे ऑप्शन को करेक्ट कर लो। पचास सेंटीमीटर मिरर के पीछे, पचास सेंटीमीटर मिरर के आगे, माइनस पचास ऑप्शन में नहीं है। जल्दी से बताइए सारे बच्चे। तो सुनो एगो जादू सुखो, फोकल लेंथ पच्चीस है, यहां सुनो, concave mirror है, पोल है, फोकस है, सेंटर है। फोकल लेंथ बोल रहा पच्चीस सीएम, ये कितना बोल रहा पच्चीस सीएम, यही है पच्चीस सीएम। अरे माइनस में इधर क्या है तो माइनस से लिखते हैं। ऑब्जेक्ट को रखे कितना पे, पचास सीएम, यानी सेंटर पे यहां रखे हैं। तू खुद बता यार, हम लोग नहीं पढ़े हैं कि सेंटर पे रखेंगे तो सेंटर पे बनेगा। तो जल्दी बताओ, पचास सीएम के दूरी पर रखे हैं तो कहाँ बनेगा? यू अगर आपका पचास सेंटीमीटर था, माइनस में ही था, तो भी आपका क्या होगा तुम खुद बताओ।
सेंटर पर रखे हो तो सेंटर पे बनेगा। न्यूमेरिकल तू लोग बना रहे थे, हम तो न्यूमेरिकल बनाएंगे भी नहीं, हम तो डायरेक्ट बनाएंगे कि सेंटर पे रखे थे तो सेंटर पे ही बनेगा, माइनस पचास सेंटीमीटर ही आएगा। लेकिन अब बोलोगे सर ऑप्शन में तो माइनस पचास था नहीं, ऑप्शन में था पचास सेंटीमीटर मिरर के आगे और दूसरा था पचास सेंटीमीटर मिरर के पीछे, तो क्या होगा सर? तो सुनो बाबू, अगर इमेज इधर बन जाता तो ये था मिरर के पीछे, तो मिरर के पीछे कभी भी बनता है तो सीधा इमेज बनता है, तो मिरर के पीछे बनेगा नहीं, मिरर के आगे बनेगा, मिरर के आगे। अरे पांचों कंडीशन में मिरर के आगे ही बनता है, एक एक कंडीशन में मिरर के पीछे बनता है, पांचों कंडीशन में मिरर के आगे ही बनता है, एक ही कंडीशन में मिरर के पीछे बनता है। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा 50 सेंटीमीटर मिरर के आगे। माइनस पचास आंसर नहीं होता है, माइनस सिर्फ यही बताएगा कि वो मिरर के आगे है कि पीछे है। अगर प्लस आ गया तो मिरर के पीछे, माइनस आ गया तो मिरर के आगे, बस यही चीज था और कुछ था नहीं। हाइट अगर माइनस में आ गया, हाइट अगर माइनस में आ गया तो उल्टा। तो ऐसे भी हमको पता है बाबू कि पांच कंडीशन में इधर जो है सब उल्टा ही होगा। तो मेरा वो फिगर वाला वीडियो तुम अगर सीखे हो तो आज तुमको और गहराई पता चल गया होगा। जल्दी से बताना बाबू, जल्दी से, बिना न्यूमेरिकल बताए बताना। concave mirror है, देखना चाहते हैं तुम लोग बता पाते हो कि नहीं। concave mirror है, फोकल लेंथ है मान लो दस सेंटीमीटर, फोकल लेंथ है दस सीएम, तो दस सीएम को तो आप माइनस दस लिखोगे। फोकल लेंथ दस सीएम है तो उसको तो आप माइनस दस लिखोगे। concave mirror है इधर वाला, फोकल लेंथ है माइनस दस। एक ऑब्जेक्ट को आप रखे हो बाबू पांच सेंटीमीटर का दूरी पर, कितना दूरी पर? पांच सेंटीमीटर के दूरी पर, तो आप तो माइनस पांच लिखोगे। ऐसे भी बताए हैं, अवतल में सारा माइनस में होता है, कनकेव में सारा माइनस में होता है, हम तो बताए हैं। जल्दी बताओ, हम इसका भी नहीं पूछ रहे हैं, हम आपसे इसका भी नहीं पूछ रहे हैं। इसका जो इमेज बनेगा बाबू वो बताओ, सीधा बनेगा कि उल्टा बनेगा? सिर्फ हम गहराई जानना चाहते हैं, सिर्फ हम गहराई आपसे जानना चाहते हैं कि आप समझे हो या नहीं समझे हो। concave mirror है और concave mirror में आपको पता है पांच कंडीशन में उल्टा बनता है, एक ही कंडीशन में सीधा बनता है। जल्दी से बताओ।
जल्दी से बताओ। तो इसको तुम भी निकाल के देखोगे ना, देखना प्लस में ही आएगा। अरे देखो यहां पर इधर से समझो, ये पोल है, ये फोकस है, ये सेंटर है, इधर पेंट किया हुआ है। फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर, यानी यहाँ 10 cm ये वाला है, यहाँ से यहाँ 10 cm है। आप ऑब्जेक्ट को रखे हो 5 सेंटीमीटर, यानी ऐसे यहाँ रखे हो, यानी फोकस और पोल के बीच में रखे हो। तो जल्दी बताओ, फोकस और पोल के बीच में रखोगे तो कहाँ बनेगा? मिरर के पीछे बनेगा, और सीधा बनेगा, बड़ा बनेगा, सीधा बनेगा, बड़ा बनेगा, सीधा। एग्जैक्ट कहाँ बनेगा वो भी तुम बता सकते हो, एग्जैक्ट ये कहां पर बनेगा वो भी तुम बता सकते हो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हाइट अगर निकालना है तो m बराबर h dash by h। M का मतलब मैग्निफिकेशन, कितना गुना बड़ा बन रहा, छोटा बन रहा, वो भी आप निकाल सकते हो h dash by h। H का मतलब आपका हाइट, h का मतलब आपका हाइट, h डैश का मतलब आपका इमेज का हाइट, इमेज का हाइट। तो आपका हाइट अगर दिया हुआ रहे तो आप इमेज का हाइट बता सकते हो, लेकिन m पता होना चाहिए। तो आप बोलोगे सर m कैसे निकालेंगे, तो m का फॉर्मूला है मिरर के लिए माइनस वी बाई यू, ये मिरर के लिए फॉर्मूला है। M का फॉर्मूला है माइनस वी बाई यू, यहां से आप m निकाल सकते हो। m यहां बैठाओ, आपका हाइट दिया हुआ रहेगा, इमेज का हाइट आ जाएगा, ठीक है बाबू। तो हमको लगता है, देखो ये बहुत ज्यादा हाई लेवल भी हो गया, इतना ज्यादा हाई लेवल नहीं देता है, लेकिन देगा तो आप लोग कर सकते हो। सबसे पहले आप मेरा फिगर वाला वीडियो को अच्छे से समझ लेना। अगर सेंटर पे है तो सेंटर पे बनेगा, यानी अगर सेंटर 50 सेंटीमीटर की दूरी पे है और 50 पे कोई ऑब्जेक्ट को रखे हैं तो उसका इमेज भी 50 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा, ठीक है। हमको लगता है बहुत हद तक कंसेप्ट क्लियर हो पाया है, क्योंकि लेट अब ज़्यादा हो गया है, बहुत सारा बच्चा बोल रहा है सर खाना खाने का टाइम हो गया है, लेकिन न्यूमेरिकल वाला आज सेशन आप लोगों को कैसा लगा, सारे बच्चे जो भी यूट्यूब पर देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताना बाबू, सारे बच्चे, ठीक है। और अच्छा लगेगा तो थोड़ा शेयर वगैरह कर देना। लेकिन सुनो, ये वाला वीडियो उसी को ज़्यादा अच्छा लगेगा जो मेरा इधर चार वीडियो देख चुका है light का। ये मेरा light का पांचवा लेक्चर है, तो चार लेक्चर देखा तब आज वाला मजा आएगा, ठीक है बाबू। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, थैंक यू।